नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का मेरे यूट्यूब के ए Ishana Vlog's में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के video में हम आप लोगों को बताएंगे कि दाई माँ के चार उपाय जिसे करने से प्रसव दर्द में बहुत ही कम दर्द में बेबी बाहर निकल आता है। दोस्तों, टिप्स नंबर पहला, यह सबसे महत्वपूर्ण टिप्स है जिसे फॉलो करना आपके लिए बहुत ही मददगार रहेगा। गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को अधिक से अधिक काम करना चाहिए और दोनों पैर मोड़कर हमेशा बैठना चाहिए। उन्हें चाहिए कि घर का जब वो पोछा लगा रही हैं, झाड़ू लगा रही कर रही हैं, ये सब करें तो वो नीचे ज़मीन पर पैर अपना मोड़ कर बैठ कर करें, जिससे उन्हें सर्विक्स यानी कि गर्भाशय का मुंह खुलने में आसानी होती है और कमी दर्द में बच्चा जल्द ही बाहर निकलने में मदद होता है। दोस्तों, नंबर दूसरा, गर्भावस्था के दौरान घी का सेवन ज़रूर करें। दोस्तों, खासकर जब आठवें महीना ख़त्म हो जाए तो उन्हें चाहिए कि दो चम्मच गुनगुने दूध में घी मिलाकर उसे अपना सेवन करें। इससे गर्भाशय में चिकनाहट आती है और शिशु को बाहर निकलने में आसानी होती है। दोस्तों, तीसरा नंबर दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान टहलना, हल्का फुल्का एक्सरसाइज करना, घर में थोड़ा बहुत काम करना, इससे दर्द में काफ़ी राहत मिलता है। ये सब काम करने से मांसपेशियां लचीला होता है और शिशु को जन्म देते जोर लगाने में मददगार होता है। और दोस्तों, चौथा, जब नौवां महीना शुरू हो जाए तो सीढ़ियों पे चढ़ना उतरना शुरू कर देना चाहिए दोस्तों, इससे भी मदद मिलता है। ठीक है दोस्तों, ऐसे ही video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, उसका जवाब जल्द ही दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगले video में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।